हेलो गाइज, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देख लेंगे। जैसा कि आपको पता है कि अगर आप लोग हमारी मॉर्निंग अपडेट अगर आप देखते हैं, डेली देखते हैं, तो आपको कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। जितनी भी एजुकेशन से संबंधित, जितनी भी नौकरियों से संबंधित, जॉब से संबंधित जो भी अपडेट आती है वो सब कुछ आपको चैनल के माध्यम से बता दी जाती है। तो चलिए देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यूपी lekhpal का जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया गया है और इसी क्रम में हम बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की यूपी lekhpal की बेस्ट बुक के बारे में। आप इस बुक को देख सकते हो, इसमें ग्यारह सौ से ज़्यादा जो है प्रीवियस ईयर के प्रश्न हैं, साथ ही साथ दो सॉल्व पेपर भी आपको मिल जाते हैं। ये जो बुक है पूरी तरीके से जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है डिजाइन किया गया है, तो बेस्ट बुक है। ये बुक जो है आपको चक्षु पब्लिकेशन की आपको जो है दुकानों पर भी मिल जाएगी, जो भी बुक स्टोर है। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, आप उस लिंक पर भी क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप कॉल करके भी इस बुक को जो है मंगा सकते हो। तो बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया गया है ग्राम समाज एवं विकास की जो ये पुस्तक है। साथ ही साथ मैं आपको अगर बता दूं तो इसके अलावा भी दो बुक और आती हैं। एक आपको Rajasav Lekhpal की जो है पच्चीस प्रैक्टिस सेट पेपर मिल जाएंगे, दो सॉल्व पेपर मिल जाएंगे और साथ ही साथ इसकी एक जो है काफी यानी कि कंप्लीट गाइड जिसको आप बोल सकते हो, संपूर्ण पाठ्य पुस्तक की पुस्तक आपको मिल जाएगी। तो टोटल ये तीन बुक है, इन तीनों बुक को आप ले सकते हो और आप जो है अपनी एक सीट।
सबसे पहली तो अपडेट जो है UPSSSC lekhpal की जो भर्ती चल रही है उसमें जो पेट का कटाफ आया उसको लेकर के जो है विवाद चल रहा है। ऐसे में जो है कल छात्रों ने जो है नाराजगी अपनी दिखाई है ट्विटर के माध्यम से। यहाँ पर लिखा है कि lekhpal भर्ती में पीटी का कटाफ ट्विटर पर ट्रेंड। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की lekhpal भर्ती परीक्षा में प्रारंभिक पात्रता परीक्षा का कटाफ जारी करने के खिलाफ प्रतियोगियों ने मोर्चा खोल दिया है। आयोग ने अनारक्षित, अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए बासठ दशमलव नौ छः, अनुसूचित जाति के लिए इकसठ दशमलव आठ जीरो, अनुसूचित जनजाति के लिए चौवालीस दशमलव सात एक कटाफ जो है अंक जारी किया है। विरोध कर रहे प्रतियोगियों ने कटाफ कम करने की मांग उठाई है। इसके लिए रविवार को ट्विटर पर अभियान चलाया। ट्विटर पर hashtag justice for UP lekhpal student रविवार को ट्रेंड करता रहा। शाम तक साढ़े तीन लाख से ज़्यादा ट्वीट किए गए। इसे सीएम यूपी ऑफिस एम और योगी आदित्यनाथ यूपी गवर्नमेंट के ट्विटर हैंडल को भी टैग किया गया। प्रतियोगी संजय यादव, प्रदीप पांडे, नीलम पांडे, नियाज अहमद, अनिरुद्ध पांडे का कहना है कि आयोग ने अभ्यर्थियों के साथ अन्याय किया है। आयोग ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस में परीक्षा कैलेंडर जारी किया, उसमें अगस्त में पीटी प्रस्तावित थी जिसे समय पर कराया गया। इसमें lekhpal भर्ती परीक्षा नवंबर दो हज़ार इक्कीस में प्रस्तावित थी, जो अब उन्नीस जून को प्रस्तावित है। lekhpal भर्ती परीक्षा का फॉर्म जनवरी दो हज़ार बाईस में आया है। आयोग ने उसी समय पीटी का कटाफ अंक जारी किया होता तो तेरह लाख अभ्यर्थी आवेदन क्यों करते? कोई कटाफ अंक जारी नहीं किए जाने से इनके नंबर कम थे। उन्होंने भी आवेदन कर दिया और परीक्षा की तैयारी में जुट गए। कोचिंग की ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और भी चीजें यहाँ पर लिखा है, कोचिंग की उसमें भी रुपए खर्च किए। Rajasav Lekhpal भर्ती परीक्षा में आठ पचासी पद होने के कारण प्रतियोगियों ने इस बड़े अवसर पर अवसर के रूप में लिया। अब 5 मई 2022 को हाई कट ऑफ अंक जारी कर आयोग ने बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों से भर्ती परीक्षा में शामिल होने का मौका छीन लिया। संजय यादव के मुताबिक आयोग की इस मनमानी के खिलाफ सोमवार को बड़ी संख्या में अभ्यर्थी अधीनस्थ सेवन चयन आयोग लखनऊ में अध्यक्ष और सचिव को प्रत्यावेदन देंगे। यानी कि आज जो है इसको लेकर के यूपी ट्रिपल एस छात्र जाएंगे और वहां पर जो है प्रत्यावेदन देंगे। तो कहीं ना कहीं जो छात्र उन लोगों की नाराजगी जो है दिख रही है, क्योंकि यही चीजें सभी लोग यही चीज कह रहे हैं कि अगर आपको कट ऑफ इतनी ज्यादा ही ले जाना था, क्योंकि ये क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम था, तो जब आपने lekhpal का फॉर्म भरवाया था उसी वक्त अगर आप कर देते तो लोग कोचिंग क्यों ज्वाइन करते, अपना तीन चार पांच महीने का समय क्यों वेस्ट करते, कोचिंग में पैसे क्यों लगाते, ठीक है, बाहर रहकर रूम का किराया क्यों देते, वो अपनी कोई दूसरी तैयारी कर लेते, आने वाला UPSSSC pet की तैयारी कर लेते, या कुछ भी जो भी उनको करना होता वो कर लेते। तो यहाँ पर छात्रों ने जो है अपना पूरा सब कुछ जो है अपना जोर लगाया है। वहीं पर ये देख लीजिए, नाराज अभ्यर्थियों ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के खिलाफ खोला मोर्चा, आज लखनऊ में आयोग अध्यक्ष से मिलेंगे, मांग नहीं मानी तो कोर्ट जाएंगे। सीधी सी बात यहां पर छात्रों ने कह दिया है कि अगर हमारी मांग नहीं मानी जाती है तो हम लोग जो है सीधा कोर्ट जाएंगे। वहीं पर हम बात करते हैं एक और बड़ी भर्ती के बारे में। जब यूपीएसआई भर्ती परीक्षा हुई, छात्र जो है इसमें कोर्ट गए, तो कोर्ट में यह बता दिया गया कि नहीं भाई यहां पर कोई धांधली नहीं हुई है। तो अब एक सबसे बड़ा सवाल यही कि अगर धांधली नहीं हुई इस भर्ती में तो इस भर्ती में लोगों को गिरफ्तारी क्यों किया जा रहा है? सीधी सी बात है अगर आप पूछा जाए तो, ठीक है, भर्ती हो गई, परीक्षा हो गई, अब जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ तो आप लोगों को निकाल रहे हो। कुछ छात्र ऐसे भी जो होंगे जो पकड़े ही नहीं जाएंगे, वो तो अपना काम कर चुके होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें, इसमें एक जो है बड़ी अपडेट निकल कर आई है कि दरोगा भर्ती में 12 और जालसाज परीक्षार्थी गिरफ्तार। इन 12 लोगों को कल गिरफ्तार किया गया है और कल की अपडेट में हमने बताया था कि 6 लोगों को परसों गिरफ्तार किया गया था, यानी टोटल जो है 18 लोगों को, 18 नकल माफिया, 18 मुन्ना भाई को पकड़ा गया है दो दिनों के अंदर। यहां पर लिखा कि दरोगा भर्ती परीक्षा में 12 और जालसाज परीक्षार्थी दबोचे गए। पकड़े गए सभी परीक्षार्थी पुलिस लाइन में दस्तावेज सत्यापन करने आए थे। आरोपियों को महानगर पुलिस ने गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया, जहां से जेल भेज दिया गया। अब तक इस परीक्षा में फर्जीवाड़ा करने वाले अट्ठारह जालसाज पकड़े जा चुके हैं। प्रभारी निरीक्षक महानगर दिनेश चंद्र मिश्रा के मुताबिक उप निरीक्षक उत्तर प्रदेश नागरिक पुलिस के पद पर भर्ती परीक्षा में अनुचित साधन इस्तेमाल करने वाले करने व पास होने के लिए रुपए देने वाले बारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा उप निरीक्षक पद पर सीधी भर्ती के लिए 12 नवंबर से 2 दिसंबर 2021 तक ऑनलाइन परीक्षा। तो ये सारी चीजें आपको पता है और कुल मिलाकर ये चीजें हैं कि 12 लोगों को और गिरफ्तार किया गया, 6 लोगों को परसों गिरफ्तार किया गया था, यानी टोटल जो है 18 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। और जब छात्र कोर्ट गए थे तो उनसे यही कहा गया कि नहीं भाई सब पेपर बिल्कुल ढंग से हुआ है, कोई धांधली नहीं हुई, कोई यहाँ पर मुन्ना भाई नहीं बैठा था, लेकिन आज उन लोगों को निकाला जा रहा है। ये चीजें सभी को समझ से बाहर है कि भाई जब धांधली नहीं होती तो लोगों को निकाला क्यों जा रहा है। छात्र मांग कर रहे थे कि पेपर को रद्द किया जाए, बहुत ज्यादा जो है छात्रों ने अटेम्प्ट किए हैं, कटाप आ रही है, फर्जी तरीके से लोगों ने पेपर को किया है, तब उस समय पर छात्रों की एक ना सुनी गई, ठीक है। लेकिन अब जो है लोगों को निकाल रहे हैं, इससे छात्र भी जो है काफी ज्यादा दुखी हैं, ठीक है, परेशान हैं। चलिए देखते हैं आगे क्या अपडेट है।
अगली जो अपडेट है वो हमारी है lt grade शिक्षक भर्ती को लेकर के, जिसमें आपको बता दें कि 3000 से ज़्यादा जो है पदों पर अधियाचन lt grade को भेजा गया है, लेकिन अर्हता स्पष्ट न होने के कारण ये भर्ती अभी फंसी हुई है। आज अपडेट आई है कि अर्हता स्पष्ट होने के इंतजार में lt grade शिक्षक भर्ती अटकी हुई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने संबंधित विभागों को अर्हता पर स्थिति स्पष्ट करने के लिए पत्र लिखा था, जिसका जवाब अब तक नहीं आया है। आयोग को अब तक lt grade शिक्षक के तीन हजार पदों का अधियाचन मिल चुका है। अर्हता पर स्थिति स्पष्ट होने के बाद आयोग lt grade शिक्षक भर्ती का नया विज्ञापन जारी करेगा। तो ये बात तो बिल्कुल करेक्ट है कि 2022 में ही lt grade और tgt pgt दोनों के विज्ञापन आएंगे। tgt pgt का विज्ञापन जो है कुछ कारणों से रुका हुआ है, क्योंकि वहां पर जो आयोग है वहां पर सदस्यों की कमी है, उनकी नियुक्ति के बाद ही वहां पर चीजें शुरू होंगी। lt grade में जो है अर्हता को लेकर के विवाद फंसा हुआ है, ठीक है। अब हाई कोर्ट के आधार आदेश यहाँ पर और भी चीजें लिखा है कि आयोग ने lt grade शिक्षक भर्ती के लिए पिछला विज्ञापन मार्च 2018 में जारी किया था। इसके तहत 15 विषयों में दस हजार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती होनी थी, लेकिन कला, हिंदी समेत कुछ विषयों में अर्हता का विवाद होने के कारण सैकड़ों पद खाली रह गए। अब हाई कोर्ट के आदेश पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सभी विषयों में भर्ती के लिए अर्हता स्पष्ट करने के लिए संबंधित विभागों को पत्र लिखा है। विज्ञापन में अर्हता संबंधी विस्तृत दिशा निर्देश शामिल किए जाएंगे ताकि भर्ती के बाद अर्हता को लेकर कोई विवाद न हो। हालांकि प्रतियोगी छात्र lt grade शिक्षक भर्ती का नया विज्ञापन जारी करने के लिए आयोग में कई बार ज्ञापन दे चुके हैं, लेकिन आयोग नया विज्ञापन तभी जारी करेगा जब अर्हता के बारे में स्थिति पूरी तरह से स्पष्ट हो जाएगी। तो बिल्कुल अगर आप एलटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी बिल्कुल जी जान लगाकर करिए, भर्ती जरूर आएगी। बस यही चीजें हैं कि थोड़ी सी अर्हता को लेकर के थोड़ा सा विवाद फंसा हुआ है, ठीक है। चलिए वहीं पर बढ़ते हैं हम tgt pgt भर्ती को लेकर के। इसके बारे में भी आज जो है अपडेट आई है कि पोर्टल अगर दोबारा खुला तो बढ़ेगी पदों की संख्या। जो छात्र हैं, जो प्रतियोगी छात्र हैं, वो मांग कर रहे हैं कि आप अधियाचन के लिए फिर से एक बार पोर्टल को ओपन करिए। अगर आप पोर्टल को ओपन करेंगे तो निश्चित ही जो पदों की संख्या है वो बढ़ जाएगी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को पिछले साल प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी और प्रवक्ता के तकरीबन पाँच हजार तीन सौ पचास पदों का अधियाचन मिला था। चयन बोर्ड अगर नए पदों के अधियाचन के लिए पोर्टल एक बार फिर खोलता है तो पदों की संख्या बढ़ेगी। प्रतियोगी छात्रों का दावा है कि प्रदेश में tgt pgt के लगभग सत्ताईस हजार पद खाली हैं। प्रतियोगी छात्रों ने चयन बोर्ड के अध्यक्ष से मिलने का समय मांगा था। उन्होंने तेईस मई को वार्ता के लिए बुलाया है। वार्ता के दौरान यह मुद्दा प्रमुखता से उठाया जाएगा। चयन बोर्ड को पिछले साल टीजीटी के पैंतालीस सौ और पीजीटी के आठ साढ़े आठ सौ पदों का अधियाचन मिला था। दरअसल चयन बोर्ड ने tgt pgt 2021 के चयनित अभ्यर्थियों के समायोजन के लिए पोर्टल खोलकर रिक्त पदों का अधियाचन मिला था, जिसमें तकरीबन पाँच हजार तीन सौ पचास पदों का अधियाचन मिला। इनमें से साढ़े सात सौ पद पूर्व में चयनित अभ्यर्थियों के समायोजन में समाप्त हो गए, बाकी पदों पर नई भर्ती होनी है। प्रतियोगी छात्रों का दावा है कि प्रदेश में टीजीटी और पीजीटी के तकरीबन सत्ताईस हजार पद खाली हैं। अगर चयन बोर्ड पोर्टल दोबारा खोलकर अधियाचन मांगता है तो रिक्त पदों की संख्या बढ़ेगी। प्रतियोगी छात्र मांग कर रहे हैं कि चयन बोर्ड पोर्टल खोलकर इकतीस मार्च 2022 तक के रिक्त पदों का अधियाचन मांगे। छात्रों का कहना है कि प्रदेश में तकरीबन 14 लाख बीएड बेरोजगार हैं। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष, तो कुल मिलाकर यहाँ पर छात्र जो है बात कर रहे हैं कि सत्ताईस हजार पद खाली हैं, आप फिर से पोर्टल खोलिए, फिर से आप अधियाचन मंगाइए और जो 14 लाख जो बीएड जो हमारे बेरोजगार साथी हैं वो इसका जो है लाभ ले सकें, ठीक है। चलिए वहीं पर अगली जो अपडेट है वो है डेलेट सेमेस्टर परीक्षा आज से कई के प्रवेश पत्र जो है रोक दिए गए हैं। डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन 2021 के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा सोमवार से शुरू हो रही है। परीक्षार्थियों को 20 मिनट पहले परीक्षा केंद्र पहुंचने के निर्देश दिए गए हैं। परीक्षा केंद्रों के मुख्य गेट को 20 मिनट पहले बंद कर दिया जाएगा। इसके अलावा फॉर्म सेव करके लॉक न करने वाले परीक्षार्थियों के आवेदन पत्र भरे नहीं माने जाने के कारण उनके प्रवेश पत्र निर्गत नहीं किए गए हैं। इस संबंध में शासन को भी जानकारी दे दी गई है। कुछ परीक्षार्थियों ने प्रशिक्षण कॉलेज से प्रवेश पत्र नहीं मिलने की शिकायत डायट प्राचार्य एवं उत्तर प्रदेश प्रदेश परीक्षा न्याय प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी की। सचिव के मुताबिक आवेदन फॉर्म जमा करते समय अभ्यर्थियों को अवगत कराया गया था कि फॉर्म भरने के बाद भली बात उसका परीक्षण करके ही सेव कर लॉक करें। बिना लॉक किए गए फॉर्म स्वीकृत नहीं माने जाएंगे। ऐसे परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र जनरेट नहीं हुए हैं। परीक्षार्थी की ओर से शिकायतें आई हैं, इसे देखते हुए वस्तुस्थिति के शासन को भी अवगत करा दिया गया है। सचिव के मुताबिक नकल विहीन परीक्षा कराने के संबंध में डायट प्राचार्यों और निजी प्रशिक्षण संस्थानों के प्राचार्यों के दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं आज जो सेमेस्टर परीक्षा इसकी शुरू हो चुकी है, लेकिन कुछ छात्र ऐसे थे जिन्होंने फाइनल लॉक नहीं किया था, उसको लेकर के उनका जो एडमिट कार्ड है वो रोक दिया गया है। तो जिन भी छात्रों का आज पेपर है उन सभी लोगों को ऑल द बेस्ट, जाइए खूब अच्छे से पेपर दीजिए, ठीक है, और अच्छे मार्क्स आप लोग लेकर आइए। चलिए, तो यहाँ पर लिखा कि तीन दिन चलेगी वर्ष 2021 के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा, सही आवेदन पत्र न भरने वालों के नहीं जारी हुए प्रवेश पत्र। इसको लेकर के शासन को अवगत कराया गया। आप देखते ये हैं कि शासन जो है इसके बारे में क्या कहता है। चलिए वहीं पर आते हैं टीटी को लेकर के, और टीटी सात पर दस दस हजार का इनाम। आप सभी को पता है कि टीटी भर्ती परीक्षा का जो पेपर था वो लीक हुआ और उसके बाद परीक्षा को रद्द किया गया। लेकिन आज भी जो है इसके सारे जो मुजरिम हैं या हम कहें सारे जो धांधलेबाजी वाले जो लोग हैं वो अभी भी पकड़े नहीं गए हैं। इस पर यह कहा गया कि सात पर दस दस हज़ार का इनाम। टीटी में नकल कराने वाले गिरोह में शामिल पूर्व ब्लॉक प्रमुख समेत सात आरोपियों पर रविवार को पुलिस ने दस दस हजार रुपए का इनाम घोषित किया। पुलिस ने तेईस जनवरी को टीटी में नकल कराने का ठेका लेने वाले गिरोह का खुलासा करते हुए 22 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। ठीक है, 28 नवंबर को तो पेपर लीक ही हुआ था, 23 जनवरी को भी बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने ठेका लिया था और हो सकता है कामयाब भी हो गए होंगे, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। लेकिन उसमें से कहा गया है कि इन लोगों को गिरफ्तार करिए, दस दस हजार रुपये इनाम भी दिया जाएगा। बाईस आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था, अभी तक बाईस लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और आरोपियों में यहाँ पर सारी चीज़ों के नाम सभी लोगों के दिए हैं, तो आप इनको पढ़ सकते हो। बाकी सात लोगों को अगर आप पकड़ते हैं तो दस दस हज़ार का इनाम दिया जाएगा, यहाँ पर जो है यहाँ पर बताया गया। ठीक है, चलिए वहीं पर अगली जो बड़ी भर्ती के बारे में बात कर रहे हैं तो लेक्चरर लाइब्रेरी के 106 पदों पर की जाएगी भर्ती। प्रदेश में राजकीय महाविद्यालयों में प्रवक्ता पुस्तकालय के 106 पदों पर भर्ती होने जा रही है। एक दशक पहले तक लोक सेवा आयोग की ओर से पुस्तकालय अध्यक्ष के पद पर भर्ती होती थी, जिसे यूजीसी की गाइडलाइन के अनुसार बदलकर प्रवक्ता पुस्तकालय का पदनाम दिया गया। महाविद्यालयों ने उच्च शिक्षा निदेशालय को रिक्त पदों का ब्यौरा दे दिया है। प्रदेश के 170 महाविद्यालयों में 2011 के बाद से पुस्तकालय अध्यक्ष पद पर भर्ती नहीं हुई है। उच्च शिक्षा निदेशालय ने महाविद्यालयों से रिक्त पदों का ब्यौरा मांगा था। निदेशालयों को 106 रिक्त पदों की सूचना मिली है, जबकि तकरीबन दो दर्जन कॉलेजों में पद सृजित नहीं है। सूत्रों के अनुसार इसके लिए नई सेवा नियमावली भी बनाई जा रही है। उच्च शिक्षा निदेशालय की ओर से संशोधित नियमावली और रिक्त पदों का ब्यौरा जल्द शासन को भेजा जाएगा। मंजूरी के बाद शासन स्तर से लोक सेवा आयोग को अध्याचन भेजा जाएगा। तो 106 पदों पर जो है भर्ती आने वाली है। जब नोटिफिकेशन आएगी तो आपको अर्हता भी बताया जाएगा, सब कुछ बताया जाएगा, लेकिन जल्द ही इसका भी जो है विज्ञापन जारी किया जाएगा। तो ये रही आज की इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।